हेलो बच्चों ये आपकी तेईस तारीख की WORKSHEET है, ठीक है, इंग्लिश की WORKSHEET है। चलो इसे शुरू करते हैं। द स्कॉलर्स मदर टंग, इसमें आपको स्कॉलर्स की मदर टंग के बारे में स्टोरी पढ़नी है। अकबर बीरबल की स्टोरी है, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपको बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। <coughs> A learned scholar once visit the court of Akbar. एक बार एक स्कॉलर, एक विद्वान अकबर के कोर्ट में आया। He told the king and his courtiers that he had mastery over many languages. उसने अब उस राजा अकबर को बोला और उसके कोर्टियर्स, मतलब जो कोर्ट में दरबारी होते हैं, उनको बोला कि वो बहुत सारी लैंग्वेज को जानता है। अच्छा, उसके बाद the scholars could speak many languages fluently. जो स्कॉलर था वो बहुत सारी लैंग्वेज फ्लुएंटली बोल सकता था, मतलब बिना रुके टुके बहुत अच्छे से सारी लैंग्वेज बोल पा रहा था। He was so fluent that no one could find out what his mother tongue was. वो सारी लैंग्वेज इतनी अच्छे से बोल रहा था, किसी को समझ ही नहीं आ रहा था कि उसकी एक्चुअल मदर टंग लैंग्वेज क्या है, है ना। He challenged every everybody at the court to name his mother tongue. उसने सबको चैलेंज किया कि देखते हैं कौन उसके मदर टंग लैंग्वेज पहचान पाता है। When everyone fail the challenge was taken up by Birbal. जब सब फेल हो गए, कोई भी नहीं बता पाया कि उसकी मदर टंग लैंग्वेज क्या है, तो ला फिर बीरबल ने अपने चैलेंज अपने हाथ में लिया। तो बीरबल को मिला भी बीरबल कैसे जानेगा, चलो देखते हैं। That night Birbal went quietly to the scholar's room when he was asleep. फिर वो उस दिन बीरबल क्या हुआ, उस स्कॉलर के रूम में गया चुपचाप जब वो सो रहा था। He whispered in the scholar's ear and tickled it with a feather. उसने, उसने ना जब वो सो रहा था तो उसने उसके कान में, मतलब उसके कान में फुसफुसाया और tickle it with the feather, मतलब कान में से खुजली सी करी, मतलब पंख के साथ गुदगुदी सी करने की कोशिश करी उसके कान में। The scholar half wake cried out suddenly and shouted out words in his mother tongue language mother tongue. उसके बाद जो स्कॉलर था वो थोड़ा सा जाग गया और चिल्लाने लगा अपनी मदर टंग लैंग्वेज के अंदर। उसने कुछ वर्ड्स बोले अपने मदर टंग लैंग्वेज के अंदर, ठीक है, अपने मदर टंग लैंग्वेज में कुछ वर्ड बोले। Birbal came to the court the court the court the next day and told everyone that the scholar's mother tongue was Telugu. Next day तो बीरबल ने बता दिया सबको भी इसकी मदर टंग, भाई जो स्कॉलर है उसकी मदर टंग लैंग्वेज तेलुगु है। The scholar was surprise and accepted the truth. Scholar जो वो था, जो विद्वान व्यक्ति था, जो स्कॉलर था, उसको बहुत आश्चर्य हुआ, पर उसने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ भाई ये बिल्कुल सच बोल रहा है, मेरी लैंग्वेज, मेरी मदर टंग तेलुगु ही है। Then king Akbar ask Birbal how did you find the truth. तो फिर अकबर ने <coughs> बीरबल से पूछा कि आपको पता कैसे लगा भी इसकी लैंग्वेज तेलुगु है। तब बीरबल ने बताया अकबर, राजा अकबर को, in the difficulty person speak his mother tongue. फिर बीरबल ने बताया राजा अकबर को कि जब भी, भी कोई इंसान मुसीबत में होता है तो अपनी मदर टंग में बोलता है, ठीक है। तो यही बात इस वजह से उसको पता लग गया। Birbal answer in times of difficulty person speaks only his in his mother tongue. He also told the king how he had gone to the scholar's room at night to find out the truth. उसके बाद फिर उसने सारी कहानी बता दी कि वो कैसे गया, रात में गया उसके कमरे में और कैसे उसने उसके कान में गुदगुदी करी, पंख के साथ उसको कैसे पता लगा, ठीक है। तो ये स्टोरी थी, बड़ी अच्छी स्टोरी थी। चलिए अब इसकी क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, where is Telugu spoken, it is the mother tongue of. Basically Telugu आपकी ना साउथ इंडियन में बोली जाती है, दक्षिण भारत में बोली जाती है। बेसिकली आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में तो बोली ही जाती है, बाकी आप नेट पे और भी सर्च कर सकते हो कि कहाँ कहाँ बोली जाती है, ठीक है। What is your mother tongue, find out from your parents more about your mother tongue. हमारी मदर टंग हिंदी है, जिसकी उर्दू है उर्दू लिख सकता है, जिसकी पंजाबी है वो पंजाबी लिख सकता है। इसके बारे में मैंने एक लाइन लिखी हुई है, it is very beautiful and simple language, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू की जो है ना लास्ट में मैंने एक लाइन लिखी हुई है, इसमें ऐड कर लेना। उसके बाद बोला गया how do you greet someone your mother tongue. आप अपने मदर टंग में किसको कैसे बोलते हो, जैसे हिंदी में नमस्ते बोलते हैं, ठीक है, ऐसे उर्दू में क्या बोलते हैं, पंजाबी में क्या बोलते हैं, जो भी बोलते हैं आप उसको लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, write down any two things from the story and find out what they are called in your mother tongue. अच्छा, दो शब्द ढूंढ लो और उसको फिर मदर टंग में क्या बोलते हैं ये बताना। जैसे फेदर इसको पंख भी बोलते हैं, पर भी बोलते हैं हिंदी लैंग्वेज में ना। जैसे किंग ढूंढ लिया, किंग को राजा और बादशाह बोलते हैं, फाइंड को पाना या प्राप्त करना बोलते हैं ना। तो बस ये दो ही लिख दो, अगर आप और लिखना चाहो तो और भी लिख सकते हो। उसके बाद जो लास्ट का है, find out Akbar and Birbal story and read them out to your parents and siblings. हाँ ठीक है, इसमें तो बोला गया कि आपको ये और स्टोरीज ढूंढनी है अकबर बीरबल की और पेरेंट्स और अपने सिबलिंग, अपने भाई अपने भाई बहन को सुनानी है। तो ये थी आज की WORKSHEET, आई होप आपको समझ में आ गई होगी। So thank you for watching. Channel तो आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, उससे फिर आपके पास नोटिफिकेशन आ जाया करेगा अगर सब्सक्राइब कर लिया हो तो। चलो ठीक है, थैंक यू।